नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको chakrasana के बारे में बताऊंगा। Chakrasana जिसमें आपकी स्थिति, आपकी पोजीशन चक्र की भांति हो जाती है, उसे chakrasana कहते हैं। Chakrasana करने से आपको pet से संबंधित सारी बीमारियां ख़त्म होती हैं, रीढ़ की haddi lachili होती है और बहुत सारे फ़ायदे हैं। उन्हें गिनवाऊंगा तो थोड़ा वीडियो लंबी हो जाएगी, टाइम ज़्यादा हो जाएगा। मैं चाहता हूं कि आपको कम समय में अधिक जानकारी मिले। आइए chakrasana क्या करते हैं। तो chakrasana करने से पहले आपको chakrasana क्या, किसी भी asan को करने से पहले, किसी भी व्यायाम को करने से पहले वार्म अप करें। अपनी बॉडी को वार्म अप करना ज़रूरी है। वार्म अप करने के बाद ही एक्सरसाइज, योगा कुछ भी करें, वार्म अप ज़रूर करें। सीधे खड़े हो जाएं, पैरों को कंधे के समानांतर खोलें। आप डायरेक्ट कर सकते हैं, दीवार के सहारे कर सकते हैं, अपने किसी मित्र के सहारे कर सकते हैं। अगर नहीं हो पा रहा है तो आप इस तरह से दीवार के सहारे भी कर सकते हैं। pet को अंदर पिचकाएं, सांस बाहर, और धीरे धीरे सांसों का आदान प्रदान होता रहे। ऐसा नहीं है कि भाई सांस रोक के ही खड़े रहना है, कुछ और भी हानि हो सकती है। सांसें चलती रहनी चाहिए धीमी गति में। नाक से सांस ले, मुंह से सांस नहीं लेना है। और अगर आप दीवार दीवार के सहारे नहीं कर सकते, कोई साथी आपके साथ नहीं है कर, करने के लिए, आप ऐसे ज़मीन पे बैठ जाइए। एक हाथ पीछे की तरफ ऐसे ले जाइए, घुटने ऐसे, और घुटनों से उठें, हिप को ऊपर उठाएं, हिप को ऊपर उठाएं, एक हाथ पीछे की तरफ मोड़ते हुए इस तरह से। जितनी देर रह सकते हैं रहे, सांसों की गति सामान्य रखें। वापस इसी स्थिति में आप asan आसानी से कर सकते हैं। अगर इस तरह से भी नहीं होता है, पैरों को इस तरह से मोड़ के रखिए, ज़मीन पर लेट जाइए, हाथों को कान के पास ले जाएं, इस तरह से यहाँ पे रखें और हिप को ऊपर उठा दीजिए। धीरे से वापस।
खिंचाव महसूस हो, सरसों के तेल की रात में मालिश करें। अगर रीढ़ की हड्डी में कुछ भी प्रॉब्लम हो, यह आसन ना करें, डॉक्टर्स का परामर्श लें, किसी अच्छे योग गुरु की देखरेख में आसनों को करें। अपने आप कुछ भी करने की कोशिश ना करें, वरना फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।